ये कहानी है एक 50 साल की आदमी हेम्बर्ट की, जिसे एक 14 साल की लड़की से प्यार हो जाता है और उसे पाने के लिए उसके माँ से शादी कर लेता है और दोनों तमाम हदें पार कर देते हैं। इस मूवी का नाम है Lolita, जो कि एक सच्ची घटना पर आधारित है। तो मूवी की शुरुआत होती है 1950 अमेरिका में, जहां हम हैम्बर्ट को गाड़ी चलाते हुए देखते हैं, जिसके मुंह पे खून लगा हुआ था और वो किसी के ख्यालों में खोया हुआ था। वो कहता है कि Lolita मेरी थी, मेरी जिंदगी थी। इसके बाद हमें हैम्बर्ट की बचपन दिखाई जाती है जब वो चौदह साल का था और फ्रांस में रहता था। तभी उसके टाउन में एक चौदह साल की लड़की आती है, जिसे देखते ही हम्बर्ट को प्यार हो जाता है और एनाबेल भी उसे प्यार करने लगती है। ये उनके जिंदगी के सबसे अनमोल पल थी और जल्दी दोनों के बीच में शारीरिक संबंध भी बनते हैं, लेकिन उनका प्यार ज्यादा दिन तक टिक नहीं पाता है क्योंकि एक बीमारी के चलते एनाबेल की मौत हो जाती है, जिससे हम्बर्ट पूरी तरह से टूट जाता है। इस घटना के बाद हम्बर्ट को कभी भी किसी से प्यार नहीं होता है और उसकी पूरी जवानी एनाबेल जैसी लड़की ढूंढने में निकल जाती है। अब इस घटना को बहुत साल बीत जाते हैं। अब हम्बर्ट एक चालीस साल का आदमी है जिसे अमेरिका के एक कॉलेज में प्रोफेसर की जॉब मिलती है, जो उसे अगले सेमेस्टर से ज्वाइन करना था, लेकिन वो समर के छुट्टियों में ही अमेरिका के लिए निकल जाता है क्योंकि वो नॉवल लिख रहा था जो उसे इसी छुट्टी के अंदर कंप्लीट करना था। अमेरिका में हम्बर्ट के अंकल के दोस्त उसे मिसेज हेज नाम के घर में रहने का प्रबंध करते हैं। जब वो घर देखने जाता है तब उसे वो घर पसंद नहीं आता है क्योंकि वो घर काफी छोटा और गंदा था और मिसेज हेज उससे बेवजह करीबी बढ़ाने की कोशिश कर रही थी। हम्बर्ट जाना चाहता था, मगर जब उसकी नजर मिसेज हेज की बेटी Lolita पर पड़ती है तब उसके कदम रुक जाते हैं और उसे एनाबेल की याद आती है। Lolita भी बिल्कुल एनाबेल की तरह ही खूबसूरत थी और उसकी उम्र भी ठीक उतनी ही थी जितनी एनाबेल की थी जब हैम्बर्ट को उससे प्यार हुआ था। उसकी पूरी जवानी एनाबेल की तरह लड़की ढूंढने में बीत गई थी, लेकिन आज उसके सामने एक ऐसी लड़की थी जो उसे एनाबेल की याद दिलाती थी और उसकी स्माइल देखने के बाद हैम्बर्ट की हार्ट बीट रुक जाते हैं और भले ही उसे वो घर पसंद ना आया हो, पर वो बीस हजार पर मंथ रेंट पर रहने के लिए मान जाता है। हम्बर्ट वहाँ एक छोटे से कमरे में रह के अपना अधूरा किताब पूरा करने की कोशिश करता है। उसे Lolita में एनाबेल दिखाई दे रही थी और वो छुप छुप के उसे निहारने लगता है। हालांकि Lolita की उम्र चौदह साल ही थी, लेकिन वो अपने उम्र से काफी समझदार थी। जब उसने पहली बार हम्बर्ट को देखा था तब वो जानती थी कि हैम्बर्ट उसे पसंद करता है। वो कई बार जानबूझकर उसे टच करती है, उसके गोद में बैठती है और उसे फ्लर्ट करती है। इस तरफ मिसेज हेज हम्बर्ट की चार्मिंग पर्सनालिटी देखकर उसके ऊपर फिदा हो जाती है और मन ही मन उससे शादी करने के सपने देखती है। अगले दिन जब उसके साथ हम्बर्ट एक लेक के पास गया होता है तो मिसेज बताती है कि वो Lolita को एक समर कैंप में भेजने वाली है। हालांकि Lolita कैंप जाने को तैयार नहीं थी, लेकिन उसकी माँ उसकी एक नहीं सुनती। जिस दिन Lolita कैंप जाने वाली थी उस दिन हैम्बर्ट को उठने में लेट हो गया था। वो भागकर विंडो से Lolita को देखने लगता है। Lolita भी उसे देख लेती है। वो गाड़ी से कर भागते हुए घर के अंदर आती है और कूद कर उसके ऊपर चढ़ जाती है और उसे किस करती है। हम्बर्ट के दिल की धड़कन मानो थम सा गया था और वो इस पल को बार बार अपनी आंखों के सामने कल्पना करने लगता है। Lolita के कैंप जाने के बाद मिसेज हेज अपने मेट के हाथों से हम्बर्ट को एक लेटर भेजवाती है, जिसमें उन्होंने शादी करने के लिए प्रपोज की थी। हम्बर्ट भी उससे शादी करने के लिए मान जाता है, क्योंकि यही उसकी बेस्ट तरीका था Lolita के करीब आने का। वो दोनों शादी करते हैं और हम्बर्ट Lolita को कैंप से वापस आने का इंतजार करता है। अब तक उसके ऊपर Lolita का जादू पूरी तरह से छा चुका था और वो मिसेज हेज के साथ शारीरिक संबंध ना बने, इसलिए उसे नींद की गोली देने लगता है। मिसेज हेज को हम्बर्ट और Lolita के बीच के रिश्तों के बारे में कुछ भी मालूम नहीं था और ये उन दोनों का सीक्रेट था, मगर ये सीक्रेट ज्यादा दिन अंधेरे में नहीं रह पाता। एक दिन जब हैम्बर्ट घर पर नहीं होता है तो मिसेज हेज उसके डायरी पढ़ लेती है और उसे उन दोनों के बारे में पता चल जाता है। इतना ही नहीं, उस डायरी में हम्बर्ट ने उनके लिए काफी घटिया बातें लिखा था कि वो एक चिपको औरत है। हैम्बर्ट के घर आने के बाद वो उसके ऊपर बरसने लगती है और कहती है कि तुम एक मॉन्स्टर हो। वो उससे सारे रिश्ते तोड़ के घर से बाहर निकल जाती है, मगर तभी अचानक उसकी एक्सीडेंट हो जाती है और वहीं पर उसकी मौत हो जाती है। हम्बर्ट को थोड़ा दुख होता है, लेकिन अब वो पूरी तरह से free हो चुका था। Lolita और उसके साथ के रिश्तों में पाबंदी लगाने वाला अब कोई नहीं था। उसे लेने के लिए कैंप में जाता है और कहता है कि वो हॉस्पिटल में है। वो Lolita को उसके माँ के मौत के बारे में नहीं बताता और उसकी मासूमियत देखते ही उसके प्यार में फिर से पड़ जाता है। वो कहता है कि उसने उसे बहुत मिस किया, पर Lolita कहती है कि तुम मेरी परवाह नहीं करते क्योंकि तुमने अभी तक मुझे किस नहीं किया है। Lolita की बॉन्डिंग देखकर हम्बर्ट एकदम से चौंक जाता है और गाड़ी को एक साइड में रोकता है और दोनों किस करने लगते हैं। और दोस्तों, ये बस उसके रोमांटिक रिलेशनशिप की शुरुआत थी। हम्बर्ट कहता है कि उन्हें एक दिन होटल में रुकना है और अगले दिन उसके माँ से मिलने के लिए हॉस्पिटल जाएंगे। होटल में Lolita की मुलाकात एक क्लेयर नाम के हैंडसम आदमी से होती है और वो उसके प्रति आकर्षित हो जाती है। हम्बर्ट की मुलाकात भी क्लेयर से होती है, लेकिन वो उसे नाम से नहीं जानता। उसे लगता है कि वो कोई जासूस है जो उसकी बीबी की मौत के बारे में तहकीकात कर रहा है। होटल में दोनों की रोमांटिक रिलेशन अब सेक्सुअल में बदल जाते हैं और दोनों इस पल को जीने लगते हैं। अगले दिन एक गैस स्टेशन में Lolita हम्बर्ट से हॉस्पिटल का नंबर मांगती है क्योंकि उसे अपने माँ से बात करना था, मगर हम्बर्ट उसे सच बता देता है कि उसकी माँ अब नहीं रही। Lolita के लिए ये बात बहुत ही शॉकिंग था और वो वापस होटल में आकर दिन रात रोने लगती है। अब घर लौटने का उनके पास कोई वजह नहीं था और दोनों पूरे अमेरिका घूमने के लिए निकल पड़ते हैं। इसी बीच वो कई होटल में भी रुकते हैं और एक कपल की तरह एंजॉय करने लगते हैं। फाइनली दोनों बीएसडी कॉलेज पहुंचते हैं, जहां हम्बर्ट अपना टीचिंग का जॉब संभालता है और Lolita को स्कूल में भर्ती कर देता है। यहाँ भी दोनों के बीच में शारीरिक संबंध रोकने का नाम ही नहीं ले रहा था, लेकिन दुनिया की नजर में दोनों माँ बाप की तरह पेश आते थे। Lolita सेक्सुअली ही हम्बर्ट को मैनिपुलेट करके उससे अपनी मांगे पूरी करती थी। एक दिन हम्बर्ट Lolita की स्कूल में उसका प्ले देखने जाता है, जहां उसे पता चलता है कि उस पूरे प्ले को क्लेयर ने लिखा है। दोस्तों, क्लेयर वही हैंडसम आदमी था जो उसे होटल में मिला था।
जैसे जैसे समय बीतता जाता है, दोनों के बीच में रिलेशन ज्यादा रोमांटिक नहीं रहता। हम्बर्ट को Lolita के लिए इनसिक्योरिटीज बढ़ने लगता है। उसे डर लगने लगता है कि Lolita उसे छोड़ के चली जाएगी। एक दिन जब Lolita के पास कुछ पैसे मिलते हैं, उसे लगता है कि वो पैसे इसलिए जमा कर रही है ताकि वो उसे छोड़ के कहीं भाग सके। एक दिन वो Lolita को एक रेस्टोरेंट में फोन पर किसी से बात करते हुए देख लेता है। जब Lolita उसे देखती है तो वो जल्दी से फोन को कट कर देती है और अजीब बिहेव करने लगती है, जैसे मानो वो कुछ छुपा रही है। और इससे पहले उसके बीच की रिलेशनशिप खराब हो, हम्बर्ट उसे एक और टूर पर जाने का ऑफर देता है। लेकिन इस बार Lolita को तय करना था कि वो लोग कहां-कहां जाएंगे। रास्ते में हम्बर्ट को लगने लगता है कि कोई उनका पीछा कर रहा है और वो शायद वही स्पाई था जो उसे होटल में मिला था। एक दिन जब दोनों गैस स्टेशन में रुकते हैं तो हम्बर्ट कुछ खरीदने के लिए जाता है। तभी वो देखता है कि Lolita किसी अनजान आदमी से बात कर रही है। वो भागकर तुरंत बाहर आता है, लेकिन तब तक वो आदमी जा चुका था। पूछने पर Lolita कहती है कि वो आदमी रास्ता भटक गया था। हम्बर्ट को लगता है कि वो कोई और नहीं बल्कि वही स्पाई था जो उनका पीछा कर रहा था। आगे की जर्नी में भी उसे यही लगता है कि कोई स्पाई गाड़ी बदल बदल कर उनका पीछा कर रहा है। जब वो दोनों एक होटल में रुकते हैं तब हम्बर्ट कुछ खरीदने के लिए बाहर जाता है और जब वो वापस आता है तो उसे Lolita थोड़ी अजीब सी लगती है। उसके पैर गंदे थे, बाल बिखरे हुए होते हैं और लिपस्टिक मसला हुआ होता है। उसे लगता है कि हो ना हो उसे जाने के बाद यहाँ कोई जरूर आया था और Lolita कहती है कि यहाँ कोई नहीं आया था। वो थोड़ी देर के लिए बाहर गई थी ये चेक करने के लिए कि हम्बर्ट वापस आया कि नहीं, लेकिन उसकी बिखरी हुई लिपस्टिक देखकर हम्बर्ट बहुत बेचैन हो जाता है। उस रात भी दोनों के बीच में शारीरिक संबंध भी बनते हैं, लेकिन हम्बर्ट को ये डर लगा रहता है कि Lolita को कोई उससे दूर ले जाएगा तो उसे जेल हो जाएगा। अगले दिन वो अपना जर्नी जारी रखते हैं और रात को एक होटल में रुकते हैं। वहां अचानक Lolita की तबीयत खराब होने लगती है और हम्बर्ट तुरंत उसे एक हॉस्पिटल में भर्ती करता है। चेकअप के बाद डॉक्टर कहते हैं कि वायरल फीवर है और उसे उस रात उस हॉस्पिटल में ही रुकना होगा। हम्बर्ट Lolita को छोड़कर होटल वापस आता है। अगले दिन जब वो हॉस्पिटल में Lolita की खबर लेने के लिए कॉल करता है तो उसे पता चलता है कि उसे वायरल फीवर नहीं हुआ था और सुबह तक वो ठीक भी हो गई थी और उसका अंकल आकर उसे डिस्चार्ज करके अपने साथ ले गए हैं। ये सुनकर हम्बर्ट के पैरों के नीचे जमीन खिसक जाती है और वो हड़बड़ाता हुआ हॉस्पिटल पहुंचता है और वो सबसे लड़ाई करने लगता है। जब वो पुलिस को उसके तरफ आते हुए देखता है तब वो शांत होकर सबसे माफी मांगकर वहां से चला जाता है। दरअसल दोस्तों, Lolita को कोई बीमारी थी ही नहीं, ये तो बस उसकी और क्लेयर की वहां से भागने की प्लान थी। हम्बर्ट Lolita को ढूंढने के लिए अपना जी जान लगा देता है। वो हर उस होटल में जाता है जहां वो पहले दोनों रुके हुए थे, इस उम्मीद में कि शायद उसे कोई सुराग मिले। होटल के रजिस्टर में चेक करने के बाद हैम्बर्ट एक पर्टिकुलर हैंडराइटिंग को नोटिस करता है कि जिस जिस वो होटल में रुके हुए थे वो आदमी भी वहां रुका हुआ था और हर बार वो अपना नाम चेंज करता था। वो उसे बहुत ढूंढने की कोशिश करता है मगर Lolita का कोई पता नहीं चलता। वो सोचता है कि मेरे अलावा भी Lolita की कोई आशिक है लेकिन फिर वो अपने आप को समझाता है कि मेरे जैसा प्यार Lolita को कोई नहीं कर सकता। देखते ही देखते तीन साल बीत जाते हैं और एक दिन अचानक उसे Lolita की एक लेटर मिलती है जिसमें लिखा हुआ था कि उसने शादी कर ली है और अभी वो प्रेग्नेंट है, लेकिन अभी उनके फाइनेंशियल कंडीशन कुछ ठीक नहीं है। हम्बर्ट तुरंत लेटर में लिखी हुई एड्रेस की तरफ निकल पड़ता है और तीन साल के बाद पहली बार Lolita से मिलता है। Lolita रिचर्ड नाम के आदमी से शादी कर ली थी और प्रेग्नेंट थी, लेकिन तीन साल के बाद भी हम्बर्ट जानना चाहता था कि कौन है वो जो Lolita को उससे दूर ले गया था। Lolita कहती है उस आदमी का नाम क्लेयर है और वो हम्बर्ट के पीछे उससे मिलने आया करता था। वो ये भी कहती है कि क्लेयर ही एक ऐसा आदमी था जिसके लिए वो पूरी तरह से दीवानी थी और ये सुनकर हम्बर्ट की दिल टूट जाता है। वो कहती है जब वो पहली बार उसके घर गई थी उसे पता चला कि क्लेयर पॉर्न इंडस्ट्री चलाता है और उसे टीनेज लड़कियां काफी पसंद हैं, लेकिन Lolita को किसी और लड़के के साथ संभोग नहीं करना था, उसे बस क्लेयर के साथ ही करना था। ये सुन के क्लेयर उसे वहां से निकाल देता है। हम्बर्ट को उसके ऊपर बहुत तरस आता है क्योंकि अब वो अपनी जिंदगी गरीबी में जी रही थी। वो उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है, लेकिन Lolita मना करती है। वो कहती है कि वो उसके साथ और कहीं भी जाना नहीं चाहती, इससे अच्छा वो क्लेयर के साथ चली जाएगी। ये सुनकर हम्बर्ट को बहुत ही ज्यादा तकलीफ होता है और आखिरी बार के लिए वो उसे जी भर के देखता है। वो उसे कुछ पैसा देता है और वो उसके साथ आज तक जो भी कुछ किया उसके लिए माफी मांगता है और वहां से चला जाता है। इसके बाद वो क्लेयर को मारने के लिए सीधा उसके घर की तरफ निकल पड़ता है, क्योंकि वो जिस लड़की को अपने जान से ज्यादा प्यार किया क्लेयर ने उसे छीन लिया और सड़कों पर उसे मरने के लिए छोड़ दिया। और इसके बाद भी Lolita क्लेयर की दीवानी थी। हम्बर्ट क्लेयर की मेंशन पहुंचता है, लेकिन क्लेयर को अब कुछ याद नहीं था। उसे ना तो Lolita याद है और ना ही हम्बर्ट याद है। वो कई लड़कियों के साथ ऐसा कर चुका है। पहले वो लड़कियों का पीछा करता है, फिर उन्हें फिल्म में काम करने का लालच देता है और फिर उन्हें यूज करके छोड़ देता है। जरूरी नहीं कि वो सबको याद रखे क्योंकि वो ठरकी आदमी था। हम्बर्ट Lolita के बारे में उसे याद दिलाता है और कहता है कि उसे सजा देने आया है। अब क्लेयर को थोड़ा थोड़ा याद आता है और कहता है कि उसने उसके साथ जबरदस्ती नहीं किया है क्योंकि वो किसी भी लड़की के साथ कुछ कर नहीं सकता। और Lolita यहाँ अपनी मर्जी से आई थी और जब उसे यहाँ की काम अच्छा नहीं लगा तब वो यहाँ से चली गई थी। फिर क्लेयर अपनी जान बचाने के लिए हम्बर्ट को इस मेंशन में रहने का ऑफर देता है जहाँ उसे डेली सुंदर सुंदर टीनेज लड़कियां मिलेंगी। ये सुनकर हम्बर्ट उसके ऊपर और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है क्योंकि उसकी Lolita के लिए ऑब्सेशन सिर्फ सेक्सुअल नहीं था बल्कि उसमें इमोशन जुड़े हुए थे। वो क्लेयर के ऊपर गोली चलाकर उसे मार डालता है। इसके बाद वो वहां से निकल जाता है। और दोस्तों ये सीन इस मूवी का वही पहला वाला सीन था जहां हम्बर्ट गाड़ी चलाते हुए Lolita के ख्यालों में खोया हुआ था। क्लेयर के खून के जुर्म में पुलिस उसके पीछे पड़ी हुई है, लेकिन वो भागने की भी कोशिश नहीं करता। अब उसे अपनी जिंदगी की कोई परवाह नहीं था क्योंकि जिस लड़की से उसने इतना प्यार किया अब वो प्यार नहीं करती। पुलिस उसे अरेस्ट कर लेती है और उसे जेल हो जाता है।
जेल में होने के अंदर उसकी एक बीमारी के चलते मौत हो जाती है और अगले ही महीने में Lolita अपने बच्चे को जन्म देकर गुजर जाती है। और दोस्तों ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। इस मूवी के जरिए हमें ये बात बताने की कोशिश की गई है कि इस तरह के अपाहिज संपर्क का नतीजा अंत में जाकर कितना बुरा होता है और इससे लोगों की जिंदगी किस तरह से नष्ट होती है। दोस्तों जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो आपके अपने B for movie explainer channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस मिलती रहें।